दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे यूपीएससी 2021 टॉपर छत्तीसगढ़ रायपुर की निवासी shraddha Shukla के बारे में, जिससे आप लोग को एक मोटिवेट मिलेगा कि आने वाले यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी किस प्रकार से करनी है। साथ ही साथ यदि आप कोई भी स्टेट जैसे सीजीपीएससी, यूपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको दोस्तों उस एग्जाम में एक मोटिवेट मिलेगा कि किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। दोस्तों, shraddha Shukla जो है छत्तीसगढ़ राज्य के रायपुर जिले की निवासी है। उन्होंने दोस्तों यूपीएससी 2021 में ऑल इंडिया रैंक 45वां स्थान प्राप्त किया, वो भी सामान्य कैटेगरी से रहते हुए। बात करें उनके स्कूलिंग की तो उनकी स्कूलिंग रायपुर के छोटे से स्कूल से हुई है। दसवीं बारहवीं में उनके उतने नंबर नहीं थे, सामान्य नंबर थे। उन्होंने अपना ग्रेजुएशन बीएससी सब्जेक्ट से उत्तीर्ण किया government DB girls college Raipur से। साथ ही साथ उन्होंने बीएससी के बाद एमएससी कंप्लीट किया फिजिक्स सब्जेक्ट के साथ। कॉलेज का नाम है government DB college Raipur. Shraddha Shukla ji बताती है कि उन्होंने यूपीएससी की तैयारी ग्रेजुएशन के साथ साथ स्टार्ट कर दिया था। यूपीएससी की तैयारी उन्होंने सेल्फ स्टडी से पूरा कंप्लीट किया। वे आगे ये बताती है कि उन्होंने रायपुर के पाथ एकेडमी से सिर्फ गाइडेंस लिया, लेकिन तैयारी खुद सेल्फ स्टडी से कंप्लीट किया। उन्होंने यूपीएससी की तैयारी के लिए कोई भी दिल्ली वगैरह का कोई भी कोचिंग ज्वाइन नहीं किया और अपने छत्तीसगढ़ राज्य के रायपुर जिले में रहते हुए यूपीएससी की पूरी तैयारी की और मात्र 23 साल की उम्र में 45वां रैंक हासिल किया। shraddha Shukla आगे ये बताती है कि वे रोज़ाना 7 से 8 घंटा पढ़ाई करती थी और कभी-कभी 10 से 12 घंटा भी पढ़ाई कर लेती थी। shraddha Shukla जी का यूपीएससी का ऑप्शनल सब्जेक्ट जियोग्राफी था। आप सब यही सवाल करते हैं कि shraddha Shukla ji UPSC optional subject में कौन सा सब्जेक्ट चॉइस की थी, तो उन्होंने दोस्तों जियोग्राफी सब्जेक्ट लिए थे यूपीएससी के ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में। उन्होंने ये भी बताया कि आपको सबसे ज़्यादा आंसर राइटिंग में फोकस करना चाहिए और आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहिए, इससे तो आपको सफलता में बहुत मदद मिलेगी। shraddha Shukla ये भी बताती है कि आपको यदि तैयारी करनी है तो बिना कोचिंग के भी आप तैयारी कर सकती हैं और यदि आपको अपने ऊपर भरपूर विश्वास हो तो आप कोई भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इधर उधर कोचिंग के चक्कर में मत पड़िए, हो सके तो कोचिंग दोस्तों आप कोचिंग इसलिए ज्वाइन कीजिए ताकि आपको वहां पर गाइडेंस मिले और जितना हो सके आप सामान्य बुक से तैयारी कीजिए। shraddha Shukla जी बताती है कि उन्होंने सामान्य नॉर्मल बुक से तैयारी की और आज 45वां रैंक हासिल की और वे आईएएस ऑफिसर बनना चाहती है, आईएएस उनका लक्ष्य है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। shraddha Shukla जी का ये पूरा बायोग्राफी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों में शेयर करें।